दोस्तों, स्वागत है आप सभी का BSE and NSE ADDA में। आइए हम लोग पहले एनालिसिस कर लेते हैं आज के अपने intraday stock का और फिर उसके बाद देखेंगे कि कल के लिए किस stock को चुना है। आज का हमारा stock था टोरेंट पावर का। इसे बाय करना था 416 के ऊपर, पहला टारगेट 420 का, दूसरा टारगेट 424 का था। अब जैसा कि आप अपनी स्क्रीन पर देख पा रहे हैं दोस्तों, ये stock ओपन हुआ था 413 का और उसके बाद आज इस stock ने हाई मारा है 420.20 का। तो दोस्तों, इस तरह से इस stock ने अपने बाय साइड के पहले टारगेट को अचीव किया और एक अच्छी ट्रेड साबित हुई। इस stock में आपको शॉर्ट सेल करने का मौका नहीं मिला होगा क्योंकि यह stock 507 के नीचे नहीं गया। आइए अब हम लोग देख लेते हैं कि कल हम अपनी intraday की ट्रेड किस stock में डालने वाले हैं। कल के लिए हमारा stock है Voltas का। आप चाहें तो अपनी intraday की ट्रेड भी इस stock में डाल सकते हैं विथ प्रॉपर टारगेट और स्टॉप लॉस के साथ। इसे बाय किया जा सकता है 909 पर, पहला टारगेट 913, दूसरा टारगेट 920 का। अगर ये नीचे गिरना शुरू होता है तो आप इसे शॉर्ट सेल कर सकते हैं आठ सौ अट्ठानवे पर, पहला टारगेट आठ सौ चौरानवे, दूसरा टारगेट आठ सौ सत्तासी का। और दोस्तों स्टॉप लॉस रहेगा आपका सेवन पॉइंट्स का। तो कल की हमारी intraday की trade Voltas buy 909 short sell 898 and the stop loss is seven point. तो दोस्तों बहुत ही अच्छे से ट्रेड डालिए, intraday trading रूल्स को जरूर फॉलो करिए। Rule number one, minimum profit सबसे पहले बुक करिए। Rule number two, stop loss को जरूर लगाइए। Rule number three, over trading मत करिए। Rule number four, proper breakout होने पर एंट्री लीजिए, जल्दबाजी मत करिए। तो दोस्तों इस वीडियो में बस इतना ही। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक ज़रूर कर दें और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को तुरंत ही सब्सक्राइब कर दें। और अगर आपको अपना डीमैट अकाउंट खुलवाना है तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने लिंक दिया, आप वहां पर क्लिक करके अपना डीमैट अकाउंट खुलवा सकते हैं और नेक्स्ट डे से हमारे साथ trading शुरू कर सकते हैं। तो दोस्तों आप सभी से कल फिर मुलाकात होगी एक नए वीडियो में, तब तक के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।